दोस्तों, har har gange फिल्म को लेकर काफ़ी र्यूमर्स फैलाए जा रहे हैं, निगेटिव न्यूज़ बनाए जा रहे हैं पब्लिक के बीच में और फैंस को डीमोटिवेट किया जा रहा है। और इसमें खास रोल निभा रहे हैं हमारे bindaas bhojpuriya के रिपोर्टर साहब जी। वो आप चाहे उनका कोई भी इंटरव्यू देख लीजिए, कभी स्मृति सिन्हा से झगड़ा लगवाते नजर आएंगे तो कभी चंदन उपाध्याय से उनके अपोजिट में बुलवाते नजर आएंगे। मतलब उनका इंटरव्यू देखने के बाद, वीडियो देखने के बाद ये क्लियर हो जाता है कि उनका एक एजेंडा हो गया है कैसे भी करके इस फिल्म के कलाकारों को, टीम को तोड़ने का। लेकिन इनको हम बताना चाहते हैं कि ये सक्सेस होने वाला नहीं है इनका प्लान। एक बात और कि har har gange फिल्म के जो डायरेक्टर है चंदन उपाध्याय जी, क्या कमाल के डायरेक्टर है, ये बात तो मानने वाली है। दोस्तों, सारी चीज़ें पॉजिटिव आ रही है। हम आपको बताना चाहेंगे कि इस फिल्म का जिस तरीके से आप लोग प्रमोशन चाहते हैं उस तरीके का प्रमोशन होने वाला है, उसके स्ट्रेटजी पर काम चालू है, प्लान तैयार होने शुरू हो गए हैं। और ख़ासकर सबसे बड़ी बात कि चंदन उपाध्याय को ये कॉन्फिडेंस है कि ये फिल्म सुपर डुपर हिट होगी। आप ट्रेलर से मत जाइए, देखिए ट्रेलर अभी आए कितने दिन हुए, तीन से चार दिन, और लगातार जबकि गाने आ रहे हैं, वीडियो आ रहे हैं, तो पब्लिक किसी चीज़ को कितना देखेगी, समय तो मिल नहीं रहा है। और किसी भी ट्रेलर को एक बार या दो बार फैंस देखेंगे तो दोनों चैनलों पर रिस्पॉन्स बढ़िया जा रहा है। दो मिलियन दो चैनलों को मिलाकर व्यू होने वाला रहा है, लाइक्स भी डेढ़ लाख प्लस हो, हो गए हैं। तो आप ही सोचिए कि अगर ये डेढ़ लाख लोग भी सिनेमा हॉल तक पहुंच गए, एक लाख फैंस भी सिनेमा हॉल तक पहुंच गए, तो क्या कोई फिल्म सुपरहिट नहीं हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। और अगर रिस्पॉन्स बढ़िया मिलने लगा सिनेमा हॉल से तो पब्लिक अपने आप अट्रैक्ट होगी har har gange के प्रति। दोस्तों, एक चीज़ और है कि har har gange टू की स्टोरी लेखन पर काम चालू है और इस बात का जिक्र खुद चंदन उपाध्याय ने अपने मुंह से किया है, आप सुनिए।
ऐसा नहीं होता तो हम har har gange टू की तैयारी नहीं कर रहे होते।
ये तो मेरे लिए बड़ी खबर है। har har gange पार्ट टू बनने वाली है।
मैंने बोला तो कि उसकी राइटिंग चालू।
अब आप ही लोग बताइए और सोचिए कि क्या जिस डायरेक्टर को तीन और चार करोड़ रुपए लगाने के बाद इतना कॉन्फिडेंस ना हो कि हमारा पैसा रिकवर होगा, वो इस फिल्म के सेकंड सीक्वल पर काम चालू करेगा? नहीं चालू करेगा। आप सबसे बड़ा उदाहरण गदर टू को ही लीजिए। गदर टू की फिल्म को कितना ज़्यादा डीमोटिवेशन स्टार्टिंग में मिला था, जितने यूट्यूबर से सबने उसका निगेटिव रिव्यू दिया था कि फिल्म का अच्छा उसमें वर्क नहीं किया गया है, उसकी स्टोरी अच्छी नहीं बनाई गई है, उस पर सिनेमेटोग्राफी अच्छे से नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी उस फिल्म ने पूरे बॉलीवुड का रिकॉर्ड तोड़ दिया सेकेंड सीक्वल का। तो बस हमें पॉजिटिव रहना है और जैसे भी हो सके इस फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना है। बाकी आप लोगों का क्या राय है comment करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।